नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के छियासी में। दोस्तों सेकंड शिफ्ट का भी एग्जाम समाप्त हो चुका है SSC GD का। तो दोस्तों जिन छात्रों ने एग्जाम दिए हैं वहां से कुछ प्रश्न मिल पाए हैं हमें, तो उस प्रश्न को हमने आप तक शेयर करने की कोशिश की है। तो इस वीडियो को थोड़ा अंत तक देख लीजिएगा। और हाँ, जो तीसरा शिफ्ट आएगा उसका और पहला, दूसरा और तीसरा तीनों शिफ्टों का मिला के ऑल शिफ्ट करके जो एक वीडियो बनाया जाएगा उसके साथ उसका पीडीएफ भी दिया जाता है, जो कि हर एग्जाम का अभी तक दिया गया है आपको SSC GD का। तो ये आज के दिन का भी यानी कि उन्नीस फरवरी का ऑल शिफ्ट का जितना भी प्रश्न है वो सभी के सभी प्रश्न आपको हम लेकर देंगे विथ पीडीएफ। आप हमारे साथ बने रहिएगा शाम को सात से आठ के बीच में, ठीक है दोस्तों। चलिए हम लेकर चलते हैं सेकंड शिफ्ट में पूछी गई उन सभी प्रश्नों को जो कि आज यहाँ पे आपके सामने लेकर आए हैं। दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर जाएं तो सब्सक्राइब के इस रेड कलर के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उसके बाद एक बेल का आइकन आता है उसे भी दबा लें ताकि हर वीडियो का पल पल का खबर आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। चलिए दोस्तों, तो हम लेकर चलते हैं उन सभी प्रश्नों पे जो कि आज के सेकेंड पाली में पूछे गए हैं। तो दोस्तों ये प्रश्न हमें मिल पाए हैं जो कि आपके लिए लेकर आए हैं, तो इन प्रश्नों को जरूर देखें और इसे शेयर कर लें ताकि अब उन लोगों को मिल सके जिनका थर्ड शिफ्ट का एग्जाम है अभी अगले शिफ्ट में। तो रेगुर मिट्टी के बारे में पूछा गया है। देखो अब मिट्टियों के बारे में भी पूछा गया है, ठीक है। तो सॉइल के बारे में थोड़ा सा पढ़ के जाइएगा। नए नए टॉपिक्स जो हैं वो आते जा रहे हैं अब जीके में भी, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अब मिट्टी वाले चैप्टर को भी थोड़ा सा पढ़ के जाइएगा। रेगुर मिट्टी किस नाम से जानी जाती है? तो देखो ये ब्लैक कॉटन सॉइल के नाम से जानी जाती है, यानी कि काली मिट्टी जानी जाती है, काली रेशमी मिट्टी, ठीक है। अगला एक प्रश्न था चेंजिंग इंडिया जो पुस्तक का नाम था वो किसने लिखी थी? तो ये लिखे थे रॉबर्ट डब्ल्यू स्टर्न ने, नोट कर लीजिएगा। भारत रत्न पूछा गया है जो खिलाड़ियों में किसे दिया गया है, और ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है सचिन तेंदुलकर का कि अभी तक खिलाड़ियों में किसी भी भारत रत्न को नहीं पा पाए हैं, ठीक है। सिर्फ वो सचिन तेंदुलकर हैं जिनको as a cricketer, as a खिलाड़ी इनको भारत रत्न से नवाजा गया है। तो दो हज़ार अठारह में इनको मिला था ये अवार्ड। अकबर का मकबरा ये कहाँ स्थित है? ये नोट कर लीजिएगा, ये आगरा में है और आगरा में इनकी पूरी खानदान का ही मकबरा है देखा जाए तो, ठीक है। वैसे तो आगरा में लगभग है बहुत सारे लोग का, पर आगरा में है अकबर का मकबरा, ठीक है, उत्तर प्रदेश में पड़ता है। उपभोक्ता मामले में किसे संरक्षण प्राप्त है? तो देखिए उपभोक्ता मामलों को लेकर यहाँ पे सन उन्नीस सौ छियासी में कानून जो बना था उसमें जम्मू कश्मीर को छोड़कर देखा जाए तो समस्त भारत जो है जिसको संरक्षण का अधिकार प्राप्त है उपभोक्ता मामले में, ठीक है, जो कि संविधान से पॉलिटी से एक प्रश्न पूछा गया है ये। राज्यसभा का क्या महत्व किसके द्वारा निर्वाचित किया जाता है? तो राज्यसभा का महत्व तो देखिए ये क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर नहीं था मुझे, फिर भी मैंने लिख दिया कि राज्यसभा से ये प्रश्न आए हुए हैं। तो यहाँ पे जो अप्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, ठीक है, अप्रत्यक्ष निर्वाचन जो होता है राज्यसभा में उसका महत्व है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को मैं शाम को लेकर आऊंगा थर्ड शिफ्ट के साथ जो आएगा आपका क्वेश्चन आंसर, जो वन टू और थ्री, इन तीनों शिफ्टों का सभी प्रश्न जब आएगा तो उनमें सारे प्रश्न आपको मिल जाएंगे, टेंशन मत लीजिएगा। वहाँ हंड्रेड से भी ज़्यादा प्रश्न आपको जीके के दिए जाते हैं, जीके जीएस के जो पूछे जा रहे हैं, तो ये देख के ही जाइएगा और इसका पीडीएफ भी आप लोग रखिएगा ताकि आने वाले एग्जाम में आप लोगों को ये थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके और आपको ये ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए ईजी हो सके एग्जाम देने के लिए पढ़ने के बाद। चलिए कुछ प्रश्न और हैं दोस्तों यहाँ पे। प्रायद्वीप नदी, यहाँ पूछा गया प्रायद्वीपीय नदी कौन कौन है भारत में, तो देखो यहाँ पे वो नदियाँ जो कि महासागर में जाके गिरती हैं, तो अरब सागर में देखिए नर्मदा, साबरमती, माही और ताप्ती जाके मिलती हैं। वहीं वेस्ट बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी में गंगा नदी जो है वो जाके मिलती है। तो यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, जो भी यहाँ पे आपके ऑप्शंस होंगे उनमें से एक होगी कोई प्रायद्वीपीय नदी। भारत का राष्ट्रीय लोक नृत्य नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। अब इनमें ऑप्शन मुझे मिल नहीं पाया है, तो अगर आप लोगों को जो आंसर यहाँ पता होगा ये शाम को मिल जाएगा थर्ड शिफ्ट के साथ इनका आंसर, ठीक है। जिसका भी छूटा हुआ है उसका आंसर थर्ड शिफ्ट के साथ मिल जाएगा आप लोगों को, बिल्कुल चिंता मत कीजिएगा, ये सभी के सभी पीडीएफ के साथ मिलेंगे आपको। राज्यपाल किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, तो जाहिर सी बात है राष्ट्रपति के द्वारा, और ये पांच साल के लिए नियुक्ति होती है राज्यपाल की हर स्टेट की। ओके, चलिए अगला प्रश्न है परोक्ष का विलोम पूछा गया है, तो ये होता है दोस्तों अपरोक्ष, जिसका कोई नाथ ना हो। ये देखो क्वेश्चन रिपीट है, ये आया हुआ है क्वेश्चन। अनाथ, हिम का पर्यायवाची भी पूछा गया था, ओश और तुषार, ठीक है। शुद्ध का विलोम पूछा गया है, अशुद्ध होता है, क्रय का विक्रय होता है, और शुद्ध वर्तनी बताना था कुआं का, और शुद्ध वर्तनी एक आयुष्मान का भी पूछा गया था, ठीक है। तो आयुष्मान का शुद्ध वर्तनी, तो आयुष्मान में जो श लिखा हुआ था, पूरा श लिखा हुआ था, ये आधा श होगा। वो क्वेश्चन आगे होगा, मैं लेकर दिखलाऊंगा आपको। ओके, चलिए कुछ प्रश्न आपको बता दें कि देखिए मैथमेटिक्स से है, आपको इसके बारे में बाद में बताते हैं। देखिए रि, रिकेटस जो है वो किस विटामिन की कमी से होता है, तो विटामिन डी के कमी से होता है, जो कि हड्डियों के प्रॉब्लम होती है रिकेटस प्रॉब्लम होने में। ओके, अच्छा आयुष्मान वर्तनी देखिए ये पूछा गया है, तो ये आयुष्मान जो है इसका शुद्ध वर्तनी है ये, और ये कुछ ऐसा लिखा हुआ था आयुष्मान, ठीक है, आयुष्मान करके लिखा हुआ था ये। तो ये दोस्तों शुद्ध वाक्य बोलने का था, बोलने वाला कुछ था यहाँ पे क्वेश्चन, कुछ यहाँ पे नहीं आ पाया, मैं क्वेश्चन यहाँ पे नहीं मिल पाया है, तो इन सब चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। ये थर्ड शिफ्ट में आपको सारे क्वेश्चन मिलेंगे। मैथ और रीजनिंग बहुत ही ईजी पैटर्न पे पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चंस, नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है लेंदी बताए जा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे जिन्होंने बोला कि सर क्वेश्चन तो बहुत ईजी है पर टाइम टेकन है, मतलब लेंदी है थोड़ा सा। तो जो भी पढ़ के जा रहे हैं बहुत सिंपल बेसिक बेसिक। और देखिए जिनको भी मैथ्स की क्लास करनी है वो प्लीज़ सक्सेस की अट्ठानवे पे शाम को SSC GD की क्लास होती है, ठीक है। तो वहाँ जीतू सर अभी क्लास दे रहे हैं मैथ्स का, तो इस वीडियो को जरूर उनके जाके देखिएगा शाम को, ठीक है, SSC GD का मैथ्स का। और रीजनिंग बहुत ईजी है यार, सिटिंग अरेंजमेंट पूछा गया था, कोडिंग डिकोडिंग पूछी गई थी उसमें, और उसके अलावा जो कथन निष्कर्ष निष्कर्ष वाले होते हैं क्वेश्चन, वो भी पूछे गए थे। तो ये सब क्वेश्चन बहुत ईजी आ रहे हैं। चलिए शाम को मिलते हैं, तीनों शिफ्ट का जब एनालिसिस लेकर आएंगे उसमें सभी क्वेश्चन होंगे, तो उन सभी क्वेश्चन को आपके साथ शेयर करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही था, हमारे साथ यहाँ बने रहें उसका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिएगा ताकि आपके दोस्तों तक जा सके। चलिए दोस्तों, हमारे साथ यहाँ बने रहें उसका बहुत बहुत धन्यवाद।